हाई केट्स तो चलो आज जनमास्टमी के लिए बहुत ही सुन्दर सा कार्ट को घर में बना करके तयार करते हैं सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को जरूर लाइक कर देना एफोर साइस का वाइट पेपर लेंगे और हाफ में फोल्ड करके ग्लियो करके स्टिक कर लेंगे ध्यान रखे कि आप फेबिकुल के जगा फेबी स्टिक का यूज कर कर क्योंकि फेबिकुल से कहीं कहीं पर पैच आ जाता है और फेवी स्टिक से एवेनली स्टिक होता है और कहीं बबल का दाग भी नहीं पड़ता है अब उपर के पाट में कोई भी एक सरकल लेंगे घर में कटोड़ी या कोई भी ग्लास लेना और उससे आप सरकल ड्रॉ कर लेना अब एक यहलो चाड पेपर लेंगे और उसमें हाफ करके कुछ ही सरह से मटका में सेप में इसको कटिंग कर लेंगे जल्दी अले से कमेंट करो कि नेक्स डियाईवाइवाइज कार्ड या पूर साभी चाफ में क्या कि आप लोगता है अब इस मटके को कुछ डेकोरेट कर लेंगे बहुत ही बेसिक चीज मैं यूज़ कर रही हू स्केच पेन को यूज़ करके मैं इसके नेक पर राउन राउन सा सेब एड़ कर रही हूँ जब तक मैं डीडियल एड़ कर रही हूँ आप जल दीसे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइबर क्यूट क्यूट सा कमेंट कर दो मेरे पास मोती और मीरेर था तो मैंने उसे डेकुरेट कर लिया अगर आपके पास ये नहीं है तो आप एपने स्केच पेन का यूज़ करके अपनी कलाकारी को दिखा सकते हैं ग्लू के चुड़े चुड़े ड्रॉप को बना करके मैंने यहाँ पे साइनिंग वाला कुंदन लगा दिया है आप बिना कुंदन के भी इसको बना सकते हैं मैंने बहुत ही अच्छा और यूनीक सा कार्ड का लुक बन करके तयार होगा जो मिरर मैं खोज रही थी वो वाला तो नहीं मिला लेकिन राउंड सेप का मिरर मुझे मिल गया तो मैंने राउंड सेप का मिरर चिपका करके और चारो तरफ आउटलाइन के लिए बिन्दी गोलगल डॉट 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 लगा दिया इसको लगाने से मटका की खुब सूर्थी और जादा बढ़ गई इसके एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने अरेंज करने के बाद कट कर दिया अब बारी आती है माखन की मटका है और माखन गिरता हुआ ना दिखे ऐसा हो ही नहीं सकता तो इसके लिए मैंने पहले ग्ल्यू लगा दिया डूबो डूबो करके अब उसके बाद मैंने कॉर्टन लिया रूई को हलका हलका सा खीचते जाएंगे और उसके रेशे को लगाते जाएंगे इकठा रूई ला करके और ऐसे ही चिपकाने ही देना है उसको खीच-खीच के तोड़ेंगे और उसके बाद चिपकाएंगे अब रूई और वाइट पेपर अलग अलग दिखे इसके लिए मैंने इसको धोरा साइड से आउटलाइन कर दिया पिंक कलर से अब एक पिंक चाट पेपर लेंगे और जो सर्कल हमने बनाया था उतना ही बड़ा कट करके और स्टिक कर देंगे अब चुड़े चुड़े सर्कल्स को मैं इस कटर से कट कर रही हूँ अगर आप पस यह कटर ना हो तो आप इसकेज पेन का यूज करना और उससे आप चुड़े चुड़े राउंड राउंड से यहां पर डिजाइन बना देना उससे भी यह उतना ही ज्यादा सुन्दर ल लगाया है तो आप ध्यान रखना कि आप तोड़ा डीपर मार्कर से इसको लिखना अब कुछ गोल्डिन मोती से इसको और ज्यादा हेवी और डेकोरेटिव लोग देंगे अब कोई सेलिब्रेशन हो और फ्लावर ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता है कोई भी कार्ट फ्लावर की बिना बहुत ही हलका सा अधूरा लगता है मुझे थुरा कार्ट खाली-खाली से लग रहा था इसलिए मैंने पेपर का फ्लावर बना लिया चार बार इस तरह से फोल्ड कर दिया पेटल्स का मार्क करके इसको कट आउट निका लिया अब एक पार्ट को कुछ इस तरह से बी स्टार कटर था तो मैंने उसकी सहाइता से स्टार को कटिंग किया और चिपका दिया लो बच्चो क्यूट सा जनमास्ट मी काट बनके तयार है अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर सेयर करना बाई बाई